दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि जो ceiling fan काफ़ी पुराने हो जाते हैं उनमें एक अलग सा करकराट सा नॉइज़ आने लगता है। इस ceiling fan में भी वही प्रॉब्लम है, बहुत ही बेकार करकरा सा साउंड आ रहा है, जैसे कि कोई मेटल घिस रहा हो। तो इस तरीके का जो साउंड आता है उसका सोल्यूशन आप किस तरीके से कर सकते हैं, आप इस वीडियो में डिटेल से यहाँ पर देखने वाले हैं। सबसे पहले तो आपको ये तीन स्क्रू खोल लेने हैं जो कि आपको यहाँ पर आ, मिलते हैं। ये स्क्रू खोलने के बाद किस जगह पे काम होना है इस वीडियो में आपको डिटेल से मैं बता दूंगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। छोटी छोटी वीडियोज़ मैं बनाता रहता हूँ आप लोगों के लिए और आप लोगों को कुछ नया सिखाता रहता हूँ। अब यहाँ पर देखिए कुछ वायर्स हैं जिनको हमें ऊपर की ओर को यहाँ पर इसको फंसाना है, क्योंकि यहाँ पर अगर वो वायर ऊपर को फंसाएंगे तब जाके हम इसके कवर को सही तरीके से हटा पाएंगे। अब यहाँ पर देखिए कुछ बीच में गैप सा है तो उसको भी आप खोल सकते हैं, वरना हल्का सा वायर नीचे करके ऊपर से हल्का सा आप अगर इसमें कोई हल्के से थोड़े से मारेंगे तो खुल जाएगा। जोर से नहीं मारना वरना वो पिचक जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा जोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है, नॉर्मली ये खुल जाता है। अब यहाँ पर देखिए इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इसमें गंदगी भरी हुई है। अब ये गंदगी किस कारण से आई, मैं भी यहाँ पर भाई शॉक्ड हूँ, क्योंकि इतनी गंदगी तो फ़ैन के अंदर होती नहीं है। आ, मेटल का ही हो सकता है, जंग वगैरह काफ़ी लग जाता है। अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ पर इसकी बेयरिंग चेक करनी है दोनों तरफ की। एक बेयरिंग तो फिर भी ठीक लग रही है डाउन नीचे वाली, अभी इस साइड की हमें चेक करनी है तो इसमें भी काफ़ी सारी गंदगी है, धूल वगैरह, आप कहें जंग वगैरह, ये मेटल का जो है पता नहीं कहीं ना कहीं से इसमें से आया हुआ है। तो चलिए अब यहाँ पर देखिए ये जो बेयरिंग है ये देखिए एक जगह से टूटी भी मुझे लग रही है, इसकी एक गोली यहाँ से गायब है, ये देखिए, और ये बहुत ज़्यादा हार्ड भी हो रही है। तो ये देखिए ये जो प्रॉब्लम होती है बेयरिंग की वजह से होती है। काफ़ी बार बेयरिंग जाम हो जाती है या बेयरिंग टूट जाती है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। अभी चेंज कैसे करना है, ऊपर तीन स्क्रू मिल रहे हैं, इस स्क्रू को खोल के हम इस बेयरिंग को बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर तीन स्क्रू दिए गए हैं, तो ये खुल चुका है। अभी देखिए बेयरिंग को निकालने के लिए आप ऊपर हल्के हल्के से हथौड़े से मार सकते हैं, ये खुल जाता है। पुलर है तो पुलर की हेल्प से खोल सकते हैं। अब इसकी जगह पर हम दूसरी नई बेयरिंग डालेंगे जो कि बहुत ही ईजिली मार्केट में मिल जाती है। तो इस बेयरिंग को हम हथौड़े की हेल्प से थोड़ा दबा के फिक्स कर देंगे। तो फाइनली हमें फिक्स कर दी और बेयरिंग को हम इस आ, कवर के थ्रू यहाँ पर लगा लेंगे। अब जब भी कोई बेयरिंग टूट जाती है तो इसके ऊपर नंबर्स होते हैं, नंबर्स को देखकर ही आपको बेयरिंग लगानी है। देखिए बिना आ, अगर आपको पता नहीं है नंबर्स तो उसके ऊपर लिखा हुआ रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नीचे वाली बेयरिंग बिल्कुल सही है, इसमें कोई भी आ, है ना, कोई भी प्ले नहीं है। तो दोनों बेयरिंग अभी बिल्कुल परफेक्टली, ऊपर वाली बेयरिंग हमने चेंज कर दी है और नीचे वाली बिल्कुल सही है। तो फाइनली ये काम हो चुका है। देखिए कुछ ही सेकेंड, कुछ ही मिनट का ही काम था, बाकी आपके हाथ में है कि कितनी जल्दी आप इस काम को करें। अब यहाँ पर इसको सही तरीके से ये नीचे जो स्क्रू कसना है उसमें होल को यहाँ पर बिल्कुल मैच करना है और तीनों स्क्रू को हमने सही तरीके से बिल्कुल टाइट से कस लेना है।
तो चलिए फिर मैं पहले स्क्रू इसमें कस लेता हूँ सभी के सभी, फिर आपको एक बारी घुमा के दिखा दूंगा। अब जब भी ये प्रॉब्लम आती है तो आपको बेयरिंग चेंज कर लेनी है। बाकी पंखा अगर आपका हाथ से धक्का देकर चल रहा है तो इस कंडीशन में या तो कैपेसिटर की खराबी है या तो रनिंग कॉइल की। तो देख लेना, दो तीन दिन पहले वीडियो बनाया है, उस पर भी आपको समझ में अच्छी तरीके से आ जाएगा। और तीनों स्क्रू मैं सही तरीके से यहाँ पर कस चुका हूँ और हाथ से घुमाने पर अब कोई भी नॉइज़ यहाँ पर नहीं आना चाहिए और कहीं पर भी ये स्टेटर फंसना नहीं चाहिए। ये दो चीज़ों का ध्यान रखना है। अब मैं इन वायर्स को नीचे को कर लूँगा। बाकी कनेक्शन वगैरह मैंने ऑलरेडी आपको दो तीन दिन पहले वाली वीडियो में बताए हैं किस तरीके से करने हैं, उस वीडियो को देखकर भी आप कनेक्शन सीख सकते हैं। अब चलिए एक बार इसको घुमा के देख लेता हूँ, हार्ड तो नहीं है, बिल्कुल परफेक्टली देखिए अब बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है कि फंस भी नहीं था। तो चलिए वीडियो को लाइक।